हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। बच्चों, क्लास इलेवेंथ physics में आज का टॉपिक है न्यूटन की गति का तृतीय नियम। यहाँ पर न्यूटन की गति का तृतीय नियम तो एक लाइन पे है कि प्रत्येक क्रिया के बराबर एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है, एक ही लाइन पर है। लेकिन यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसके उदाहरण से मुख्य रूप से। बच्चे क्या करते हैं कि बस एक लाइन का समझे कि प्रत्येक क्रिया के बराबर तथा विपरीत प्रतिक्रिया होती है, बस इतना समझ लीजिए, मानो बन गया। ऐसा नहीं है, इसका मेन रूप से आपको उदाहरण समझना होगा और जो प्रश्न पूछा जाता है उदाहरण से ही पूछा जाता है। लगभग 10 से 12 उदाहरण हैं आपके बुक्स में, लेकिन कम से कम 5 उदाहरण तो आपसे बनना चाहिए जो कि बिल्कुल एग्जाम में पूछे जाते हैं। सबसे पहले समझते हैं बच्चों, आप अपने दैनिक जीवन में कोई भी ऐसा न्यूटन की गति का तृतीय नियम है ना जहां पे फॉलो कर रहे हो, आप अपने घर में अभी बैठे हैं, दीवार पे एक हाथ लगा देना, आपको कभी ऐसा भी लगेगा कि भाई साहब हमारे हाथ में थोड़ा बहुत चोट आ रहा है, अरे भैया ऐसा नहीं करो सर, हाथ विकलांग हो जाएगी, प्लीज प्लीज ऐसा मत करो, चोट हो गया। हम दूसरा एग्जाम्पल बताते हैं। आप जब दौड़ रहे होते हैं तो आप अपने हाथ को पीछे की ओर ले जाते हैं, कभी आप प्रैक्टिकल करके देखना ऐसा क्यों होता है। ये न्यूटन की गति का तृतीय नियम ही होता है। आप जब दौड़ रहे होते हैं, रेत पे यदि दौड़ो तो आपके जो नीचे के पैर हैं उससे आप देखना बालू पीछे की ओर जाएगा, मतलब आप पीछे की ओर धक्का लगाते हैं। क्यों? क्योंकि आप आगे की ओर जा सको। ये है क्या बच्चों? न्यूटन के गति का तृतीय नियम। अरे भैया बंदूक दागने वाले व्यक्ति ना हमेशा पीछे की ओर गिरता, आगे की ओर नहीं, झटका लगता है। इसीलिए उनको बोलते हैं भैया सीना जो है वो थोड़ा सा मजबूत होना चाहिए, उसी व्यक्ति को आर्मी में हम भर्ती करेंगे क्योंकि पचासी सेंटीमीटर सीना होना चाहिए। ऐसा क्यों? क्योंकि आप शरीर से मजबूत हैं, नहीं तो मान लो बंदूक चलाओ, धक्का लगे, आप खुद गिर जाओ। तो ऐसा क्यों? क्योंकि ये सब न्यूटन की गति का तीसरा नियम है। बढ़िया एग्जाम्पल है सबसे अच्छा दौड़ने वाला। जब आप दौड़ोगे तो आपका हाथ पीछे की ओर जाएगा, और यदि आप सीधा हाथ करके दौड़ोगे बच्चों तो उतना तेज नहीं दौड़ सकते जितना कि आप हाथ को हिलाकर दौड़ते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि हवा को आप पीछे की ओर धकेलते हैं तो आपका बॉडी आगे की ओर जाता है। कभी आपने देखा है नाव में पानी को पीछे की ओर ले जाओ तो आप आगे की ओर ले जाओगे नाव को, सही है कि नहीं? पानी को पीछे की ओर धक्का दोगे, नाव आगे की ओर बढ़ेगा। जब आप तैर रहे होते हैं पानी में तो करते क्या हैं? पानी को पीछे की ओर ले जाते हैं, हमारा शरीर आगे की ओर जाता है। तो न्यूटन की गति का तीसरा नियम है प्रत्येक क्रिया के बराबर तथा विपरीत प्रतिक्रिया होती है। प्रत्येक क्रिया के बराबर तथा विपरीत प्रतिक्रिया होती है, मतलब जितना क्रिया हम आगे की ओर लगाएंगे उतनी ही क्रिया पीछे की ओर लगेगा। ठीक है, यदि पीछे की ओर नहीं लगेगा तो खत्म कहानी, वहां पर फिर न्यूटन की गति का तृतीय नियम नहीं है बच्चों। बस इतना ही है। जैसे मान लीजिए एक हमारे पास बॉक्स है, ये बॉक्स है बच्चों, ठीक है, और ये बॉक्स कहीं पे रखा हुआ है, ठीक, ये बॉक्स, ठीक। तो यदि हम जितना इस वस्तु पर मान लीजिए ऊपर एक परिणामी बल लग रहा है उतना ही नीचे आपका वेट उतना ही लग रहा है। यदि वस्तु कहीं पे रखा हुआ स्थिर है, यदि वस्तु कहीं पे रखा हुआ स्थिर है तो जितना अभिलंब प्रतिक्रिया कैपिटल आर ऊपर की ओर लग रहा है उतना ही वेट नीचे की ओर लग रहा है। नहीं तो इसको उठाते समय भार नहीं लगता हमको। जब कभी आप किसी वस्तु को उठाओगे तो क्यों भार लगता है? क्योंकि वो नीचे की ओर बल लग रहा होता है। तो इसमें दो बल लग रहे हैं, एक ऊपर एक नीचे की ओर। ठीक, आप दैनिक जीवन में सबसे बढ़िया एग्जाम्पल, पहले थोड़ा सा कैसे लिखना है यहाँ पर आप समझ लो। जब भी आपके न्यूटन गति का तृतीय नियम आएगा, भाई दो नंबर में आएगा, तो इस नियमानुसार प्रत्येक क्रिया के बराबर तथा विपरीत प्रतिक्रिया होती है। जैसे मान लीजिए एक वस्तु है, ठीक है, जो कि एक मेज पर रखी हुई है, एक वस्तु ए है जो कि मेज बी पर रखी हुई है। वस्तु ए अपने भार डब्ल्यू के कारण मेज बी पर ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर बल लगा, बल लगाती है। भाई भार के कारण नीचे की ओर लगाएगी। न्यूटन के गति के तृतीय नियमानुसार मेज बी पर वस्तु ए पर उतना ही बल आर ऊपर की ओर लगती है। जैसा कि इस डायग्राम पे आप देखो कि बोला गया कि एक हमारे पास मेज है, इस पर एक रखा हुआ है क्या बच्चों, एक वस्तु रखा हुआ है ए, बेज में सॉरी मेज आपका यानी एक टेबल है, मेज का मतलब टेबल, एक बी है और इस पर एक वस्तु ए रखा हुआ है। इसमें भार के कारण डब्ल्यू एम जी नीचे की ओर बल लग रहा है। तो न्यूटन गति का तृतीय नियम क्या कहता है, एक बल ऊपर की ओर भी लग रहा है जो कि कैपिटल आर है। ठीक है, इसमें मुख्य रूप से आपको इतना ही करना है, ज्यादा कुछ है नहीं। वस्तु ए द्वारा मेज बी पर लगाए गए बल डब्ल्यू को क्रिया या क्रियाफल तथा मेज बी द्वारा ए पर लगाए गए बल आर को प्रतिक्रिया या प्रतिक्रिया बल कहते हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि जो W बराबर एम जी नीचे की ओर है, ये आपका क्रिया है और ये आपका प्रतिक्रिया है। ऊपर की ओर जो लगा वो विपरीत बल है यानी प्रतिक्रिया बल है, नीचे वाला क्रिया बल है, ऊपर वाला प्रतिक्रिया बल है। इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। पहला एग्जाम्पल आप तैयार करेंगे, कुएँ से पानी से भरी बाल्टी को खींचते समय रस्सी के टूट जाने पर व्यक्ति पीछे की ओर गिर पड़ता है। ऐसा क्यों? देखो भाई साहब, जब हम कुएँ से बाल्टी को खींच रहे होते हैं तो हम जितना जैसे बाल्टी का भार होगा नीचे की ओर, उतना ही बल हम अपने शरीर को पीछे की ओर मतलब लगा रहे होते हैं, उतने ही बल। थोड़ा फिर समझिए, मान लीजिए हम बाल्टी को खींच रहे होते तो जितना भार बाल्टी का होता है उतने ही बल के साथ हम अपने शरीर पर पीछे की ओर बल लगा रहे होते हैं। और जैसे ही अचानक रस्सी टूटता है तो बाल्टी नीचे गिरेगा, नीचे का बल हमारा खत्म, और जो हम अपने शरीर में पीछे की ओर बल लगा रखे हैं वो तो बल लग रहा है, इसलिए हमारा शरीर पीछे की ओर गिर जाएगा, आगे की ओर कभी नहीं गिरेगा। जब रस्सी टूटता है तो हमारा शरीर पीछे की ओर ही गिरता है, क्योंकि भाई साहब जितना भार होता है, पानी से भरा बाल्टी होगा उसमें कुछ ना कुछ भार होगा, जितना भार होगा उस भार को संतुलित करने के लिए हम शरीर पर पीछे की ओर बल लगाते हैं, और जैसे ही रस्सी टूटता है तो कुएँ में बाल्टी चला गया, लेकिन हमारे शरीर पर जो बल लगा हुआ है वो कहां लगा, पीछे की ओर, इसलिए हमारा शरीर जो है पीछे की ओर गिर जाता है।
ठीक है, तो एग्जाम्पल में आप लोग सबसे बेहतर तैयार करना है। कुएं से पानी से भरी बाल्टी को खींचते समय व्यक्ति जितना बल रस्सी पर लगाता है, रस्सी भी अपने तनाव के कारण उतना ही बल लगाती है। व्यक्ति द्वारा लगाया गया बल क्रिया तथा रस्सी द्वारा व्यक्ति पर लगाया गया बल प्रतिक्रिया होता है। रस्सी के टूट जाने पर प्रतिक्रिया समाप्त हो जाती है, अतः व्यक्ति क्रिया की दिशा में अर्थात पीछे की ओर गिर जाता है। ठीक है, ठीक, चलिए। बंदूक से गोली दागने पर चलाने वाले व्यक्ति को पीछे की ओर धक्का लगता है। क्यों? क्योंकि भाई साहब बंदूक के अंदर बारूद जलता है और इससे जलता है तो गैस गोली पर बल लगाती है, जिससे गोली अत्यधिक वेग से आगे की ओर चलती है। गोली भी उतना ही बल बंदूक पर पीछे की ओर लगाती है, जिससे बंदूक चलाने वाले को पीछे की ओर धक्का लगता है। मैंने कहा ना, प्रत्येक क्रिया के बराबर एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है। गोली चला दी, ठीक है, मतलब बंदूक चला दी, गोली आगे की ओर भागा। देखो होता क्या है, गोली एक मान लीजिए एक छोटा सा क्या है भाई साहब, एक धातु का बना हुआ गोलाकार आकृति का एक पदार्थ है समझो, उस पे भरा हुआ रहता है बारूद, और जैसे ही धक्का लगाते हैं बारूद जलता है, और जैसे जलता है उससे गैस निकलती है, तेजी से वो आगे की ओर बढ़ता है, और जितना बल आगे की ओर लगा गैस पीछे की ओर जाता है, तो पीछे की ओर धक्का लगेगा कि नहीं? भाई साहब मान लीजिए जब कभी आप, अभी दिवाली आने वाला है, पटाखा जब आप जलाओगे तो जैसे ही पटाखा जलाते तो ऊपर जाकर वो फूटता है, ऐसे कैसे हो सकता है भाई? उसका बारूद जलकर नीचे की ओर निकलता है और उससे गैस के माध्यम से नीचे, और उसी प्रतिक्रिया बल से वो ऊपर की ओर जाता है। आप गुब्बारा फुला लो, सबसे बढ़िया न्यूटन का तीसरा नियम, गुब्बारा फुला लो और गुब्बारा में एक मान लीजिए छोटा सा छेद कर दो तो ऑलरेडी, और किसी रस्सी में बांध दो तो गुब्बारा आगे की ओर जाएगा, हवा निकलेगा, गुब्बारा आगे की ओर चला जाएगा। तो ये न्यूटन की गति का तीसरा नियम है। जब कोई व्यक्ति नाव से कूदकर किनारे पर आता है तो नाव पीछे की ओर हट जाती है। भाई विपरीत प्रतिक्रिया बल लगेगा। नाव से कूदते समय व्यक्ति नाव के पैर पीछे की ओर दबाता है, पीछे की ओर दबाएगा, अर्थात क्रिया बल लगाता है। न्यूटन के, के तृतीय नियमानुसार नाव भी उतनी ही प्रतिक्रिया बल आगे की ओर लगाती है, जिससे वह व्यक्ति किनारे पर आ जाता है और नाव पीछे की ओर हट जाती है। ठीक है, ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स बच्चों। ठीक, जैसे रेतीले जमीन पर चल पाना कठिन होता है, क्यों? इसका कारण क्या होता है कि भाई साहब जब व्यक्ति चलता है आगे बढ़ने के लिए, ठीक है, तो उसके पैर क्या हो जाते हैं, धंस जाते हैं। भाई हम क्या लगाते हैं आगे चलने के लिए, पीछे की ओर ज्यादा बल लगाते, बल लगाएंगे भाई, प्रतिक्रिया बल लगाएंगे ना, आगे की ओर चलना तो पीछे की ओर जो प्रतिक्रिया बल है उतना बल नहीं दे पाता, क्योंकि हमारा पैर क्या हो जाता है, धंस जाता है। रेतीले जमीन पर पैर धंस जाता है, इसलिए चलने में थोड़ा सा कठिनाई होता है। अब भाई चलते समय व्यक्ति अपना तिरछा पैर क्यों करता है बताओ? क्योंकि ताकि पैर जो है जमीन पर बल लगा सके पीछे की ओर और हम आगे की ओर चल सके।
ये सब किसके उदाहरण हैं? न्यूटन की गति के तीसरे नियम के। जब भी मान लीजिए कोई जानवर चलता है तो उसके जो खुर होते हैं, पैर के जो खुर होते हैं, ठीक है, वो जमीन पर आप देखते हैं कि दब जाता है क्योंकि वो फोर्स लगाता है। खुर उसके पास ऐसा तो नहीं भाई कि हाथ आप घुमाते जाओ, ऐसा नहीं होता है, ठीक। तो खुर जब दबाता है तो प्रतिक्रिया बल लगती है, जितना खुर तेजी से दबाएगा शरीर उतना ही आगे की ओर जाएगा। तो ये सब न्यूटन गति के तीसरे नियम के उदाहरण है। आपको, आप अपने घर में बैठे हैं ना, तो दीवार पर हाथ मारना तो आपके हाथ में भी लगेगा। तो ये न्यूटन गति के तीसरे, जितना आप धक्का लगाओगे, आप अपने दोस्त के गाल पे जितना तेजी से चाटा मारोगे, आपके आपके हाथ में भी उतना तेजी से लगेगा। ये सब क्यों होता बच्चों? न्यूटन की गति के तृतीय नियमानुसार। ओके, तो न्यूटन की गति का तीसरा नियम आप समझ गए होंगे, उम्मीद करता हूं भैया क्लियर समझ में आ गया होगा। तो प्लीज वीडियो पसंद करके लाइक कर दो भैया और दोस्तों के साथ शेयर कर दो। ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम निरंतर आप लोगों के लिए मेहनत कर रहे हैं, बस आप लोगों का छोटा सा प्यार और सपोर्ट बना रहे, हम आपके लिए ऐसे ही मेहनत करते रहेंगे। एक चीज और बच्चों, यदि आपको नोट्स लेना है, हैंड रिटन नोट्स, तो कंटेक्ट नंबर मैं दे देता हूँ छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। ये मेरा पर्सनल नंबर है nine six eight five two nine nine one four nine. इस पर आप कंटेक्ट करके नोट्स ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन पे हमारे ऐप का लिंक मिल जाएगा, ऐप भी डाउनलोड कर लीजिएगा। ओके, फिर से एक बार जय हिंद, वंदे मातरम।